हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है आप अच्छे हो गए। इस वीडियो में हम बातें करने वाले हैं हम एनडीए फर्स्ट 2021 वाले बैच के रिजल्ट के बारे में। आप में से बहुत बच्चों का हमारे पास कमेंट आ रहा था कि सर जो हमारा एग्ज़ाम हुआ है अप्रैल में, 18 अप्रैल को जो एग्ज़ाम था, इसका रिजल्ट कब आने वाला है, आखिर यूपीएससी हमारा रिजल्ट कब जारी करने वाले हैं, प्लीज़ आप इसके ऊपर वीडियो बना दीजिए। तो भाई हम आपके लिए वीडियो लेकर हाजिर हैं, सबको जानकारी आपके रिजल्ट को लेकर देने वाले हैं और बताएंगे कब आपका रिजल्ट आने वाला है और कब तक जारी होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखना, हो सके तो इस वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना। नंबर एक बात करते हैं हम आपके रिजल्ट के बारे में, तो हम क्लियर कर देते हैं दोस्तों, आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आने वाला है। और कब आने वाला? इसी महीने में। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, मई में आपका रिजल्ट आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और कब तक आएगा? मई की लास्ट वीक में आपका रिजल्ट आने वाला है एनडीए फर्स्ट 2021 वाले बैच का। क्योंकि दोस्तों हम इसलिए कह रहे हैं, जब आपका एग्ज़ाम होता है एनडीए का, तो एनडीए के एग्ज़ाम होने के बाद ऑलमोस्ट एक महीने के बाद आपका रिजल्ट आ जाता है। जैसे कि पिछले साल हुआ था एनडीए फर्स्ट और सेकंड दोनों एग्ज़ाम एक ही दिन हुए थे 6 सितंबर को, और रिजल्ट कब आया था दोस्तों आपका? 9 अक्टूबर को आपका रिजल्ट आ गया था। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि आपका रिजल्ट जो आने वाला है मई में आने वाला है और मई की लास्ट वीक में आपका रिजल्ट आ जाएगा, कन्फर्म ही यूपीएससी तरफ से जारी कर दिया जाएगा। और अनुमानित हम आपको बता दें 20 के बाद आपका रिजल्ट आने वाला है इसी महीने में। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, 20 तारीख के बाद कभी भी आपका रिजल्ट जारी हो सकता है, यूपीएससी वाले डिक्लेयर कर सकते हैं। जब भी रिजल्ट आएगा आपका सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो तो चैनल SUBSCRIBE कर लेना, बेल आइकन दबा देना। और दोस्तों यूपीएससी तरफ से कुछ ही अपडेट आता है, पल पल की जानकारी हम आपको टेलीग्राम पर देते रहते हैं, तो आप टेलीग्राम पर जाना और Gee Study सर्च कर लेना, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। तो हमने आपको बता दिया आपका रिजल्ट कब आने वाला है। बाकी हमने एनडीए सेकंड 2021 के एप्लीकेशन फॉर्म कब आने वाले हैं, नोटिफिकेशन कब जारी होगा और एज क्या रहने वाली है, एग्जाम कब होगा, इसके ऊपर पहले से वीडियो बना रखा है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, देख लेना। इंपॉर्टेंट वीडियो, यदि आप एनडीए सेकंड की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को जरूर देखना, ठीक है। बाकी आप पिछले साल की इंपॉर्टेंट डेट देख सकते हैं, इसमें क्लियर दे रखा है। एग्जाम खत्म होने के बाद दोस्तों ऑलमोस्ट यूपीएससी एक महीने बाद आपका रिजल्ट जारी कर देता है। तो आपको इस वीडियो में इतना ही बताना था, जब भी आपका रिजल्ट आएगा हम आपको बता देंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना।